हाउ आर यू का रिप्लाई कैसे करें जब हमें नेगेटिव आंसर देना हो, जब हम अच्छा फील ना कर रहे हों। जब अच्छा फील करते हैं तब तो हम कहते हैं I am doing well, I am good, लेकिन जब अच्छा फील नहीं कर रहे होते तब क्या आंसर देना है हाउ आर यू का? ये आंसर मैं आपको आज बताने वाला हूं। सो हाउ आर यू का नेगेटिव रिप्लाई, पहला रिप्लाई है आई एम ओके। जब आप आई एम ओके बोलते हो तो इसका मतलब है कि मैं ठीक हूं, मैं ठीक ठाक हूं, मैं अच्छा फील नहीं कर रहा, मैं ठीक फील कर रहा हूं। सो, एक रिप्लाई होगा I am okay. Second reply होगा I am hanging in there. I am hanging in there का मतलब है, मान लो आप एक पहाड़ से गिरे और आपने उसे पकड़ लिया, गिरते हुए पहाड़ को पकड़ लिया और आप लटके हुए हो, पर आपने छोड़ा नहीं, आप लटके हुए हो पर आपने छोड़ा नहीं, इसका मतलब है I am hanging in there, यानी बहुत अच्छा तो फील नहीं कर रहा लेकिन जैसे तैसे करके सिचुएशन संभाल रखी है, गुजारा कर रखा है, बहुत अच्छा तो नहीं हूं, बस ठीक है, कट रही है। सो, जो वर्ड होता है ना जिंदगी कट रही है, उसके लिए हम बोलते हैं I am hanging in there, यानी मैं गिरा नहीं हूं पर ऊपर भी नहीं हूं, पकड़ के रखा है, लटका पड़ा हूं, I am hanging in there. So ये आंसर है हाउ आर यू का नेगेटिव आंसर कैसे देना हो तो। पहला आई एम ओके, ठीक ठाक हूं। दूसरा I am hanging in there, cut रही है, गुजारा चल रहा है। थर्ड आंसर है I have had better days. I have had better days, इसका मतलब है कि मैं पहले इससे अच्छे दिन देख चुका हूं, इससे बेहतर दिन देख चुका हूं, आज का दिन उतना अच्छा नहीं जा रहा, आज उतना अच्छा नहीं फील कर रहा, इससे पहले इससे बेटर फील करता रहा हूं। I have had better days.
Awal मैंने चार हज़ार रुपये की लिपस्टिक ली। I bought a lipstick for four thousand rupees.
इतनी महंगी, सो एक्सपेंसिव।
तो क्या हुआ? So what?
जब कमाने लगोगे ना तब पता चलेगा। मैंने कहा जब कमाने लगोगे ना तब पता चलेगा। इस बात को हम इंग्लिश में कैसे बोलते हैं? इसे बोलते हैं wait till you start earning. इसी तरह आप बोलते हो जब स्कूल जाने लगोगे ना तब पता चलेगा, wait till you start going to school. अब आप एक सेंटेंस बनाओ, जब बूढ़े हो जाओगे ना तब पता चलेगा, और मुझे कमेंट्स में बताओ।
इसमें क्या मुश्किल था? What was so difficult in this?
लो तुम अपनी किस्मत आजमा लो, गो ट्राई योर लक। <laughs> अनु बड़ी हो गई है, अनु हैज ग्रोन अप।
पिछले महीने वो बीस साल की हो गई।
हम हिंदी में इस तरह से बोलते हैं कि पिछले महीने वो 20 साल की हो गई। इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? हम बोलेंगे she turned 20 last month. She turned 20 last month. वो पिछले महीने 30 साल का हो गया। He turned 30 last month. अब आप एक सेंटेंस बनाओ, वो पिछले महीने 15 साल की हो गई, और मुझे कमेंट्स में बताओ।
Awal, मैंने इस कंपनी के फिफ्टी शेयर्स खरीदे। I bought fifty shares of this company.
मेरी बात मानो, अभी इन्वेस्ट मत करो, पैसे डुबा लोगे। मैंने hindi में कहा मेरी बात मानो। हम इस तरह से बोलते हैं मेरी सलाह मानो, मेरी बात मानो, मुझसे लिखवा कर ले लो। इस तरह की बात का मतलब होता है कि तुम मेरे तजुर्बे से समझो, मेरे एक्सपीरियंस से समझो कि ऐसा मत करो। इसे English में कहेंगे take it from me, take it from me, take it from me, don't invest yet, you will lose money. मेरी बात मानो, अभी इन्वेस्ट मत करो, तुम पैसे डुबा लोगे। साक्षी, तुम्हारी बहन टाइम की बहुत पक्की है। Your sister is very punctual.
उसमें ये खूबी मेरे से आई है।
उसमें यह खूबी मेरे से आई है। इसे English में कैसे बोलेंगे? इसे English में कहेंगे she gets it from me. जब पहले से खूबी की बात हो रही हो तो आप बोलो she gets it from me, नहीं तो आप कह सकते हो she gets this quality from me. उसमें यह खूबी मेरे से आई है। आपने देखा कि मैंने कहा गेट्स, ये नहीं कहा गॉट, क्योंकि इस तरह की बातों में हम प्रेजेंट टेंस लगाते हैं। She gets it from me या she gets this quality from me. इसी तरह हम कह सकते हैं उसमें यह आदत मेरे से आई है। She gets this habit from me, she gets this habit from me. अब आप एक सेंटेंस बनाओ कि उसमें यह बुरी आदत मुझसे आई है और मुझे कमेंट्स में बताओ। English में कैसे कहेंगे मेरी तरफ मत देखो, डोंट लुक एट मी या डोंट वॉच मी या डोंट सी मी। आप ही की भाषा में हंसते हंसाते आपको English में परफेक्ट बना दूंगा। लिंक पर क्लिक करो और कोर्स की डिटेल्स देखो। आप लोगों के लिए एक मोटिवेशनल रैप सॉन्ग लेकर आया हूं, क्या आपने अभी तक सुना या नहीं? अगर नहीं सुना तो चलिए एक ट्रेलर देखते हैं।
पहले समझते थे वीक इन English, Awal से सीख के speak in English. देश हो चाहे विदेश में करनी है बातें अंग्रेजी में सीखूंगा तेज मैं जीतूंगा रेस में बोलूंगा ऐसे हूँ जैसे अंग्रेज में दुनिया में करना सर्वाइव है। Awal को Youtube पे करना Subscribe है, ऐसी ये हाइप है। English सिखाए वो लाएंगे क्रांति, लाखों की बदली जो लाइफ है। इंस्टा पे स्वाइप है, स्टोरी है, रील्स में क्लास भी हो रही है, सबको जगाना है पब्लिक क्यों सो रही है। English का ज्ञान आसान है, Awal के हाथों में डोरी है। English का ज्ञान आसान है, Awal के हाथों में डोरी है। डोरी है, डोरी है, डोरी है।
होना है सफल तो फॉलो Awal, मेहनत करोगे मेहनत करोगे तो मिलेगा फल, मिलेगा फल। English को जिसने बनाया सरल, बदलेगा इंडिया, बदलेगा इंडिया, तू भी बदल, तू भी बदल। कैसा लगा ट्रेलर? फुल सॉन्ग सुनने के लिए इस थंबनेल पे क्लिक करो और सॉन्ग सुनने के बाद मुझे अपने लाइक्स और कमेंट्स जरूर भेजना कि आपको ये सॉन्ग कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ ये मोटिवेशनल रैप सॉन्ग शेयर करना। All the best.